जय माँ मातंगी मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, एक बहुत महत्वपूर्ण सूचना देने आया हूँ। तेरह जुलाई को गुरु पूर्णिमा है, यानी अगले महीने तेरह तारीख को गुरु पूर्णिमा आने वाली है। और बहुत सारे हमारे ऐसे साधक हैं जो गुरु पूर्णिमा के दिन आना चाहते थे और कुछ ऐसे दर्शक भी हैं जो गुरु दीक्षा लेना चाहते हैं। तो वो लोग तेरह जुलाई को आ सकते हैं और गुरु दीक्षा ले सकते हैं। गुरु दीक्षा का कार्यक्रम सुबह जल्दी होगा, इसलिए आप लोग एक दिन पहले पहुंचेंगे बारह जुलाई को। और याद रखिए, गुरु दीक्षा लालच में आकर ना ले। गुरु का काम है केवल रास्ता बताना। उस रास्ते पे आप सही तरीके से चल सकते हैं या नहीं चल सकते, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। आपकी सही मेहनत होगी गुरु के बताए हुए रास्ते पे, गुरु के बताए हुए डायरेक्शन पे अगर आप सही तरीके से पूरे तन मन धन से चलोगे तो आपको सिद्धि साधनाओं में सफलता मिलेगी। और सही तरीके से तन मन धन से आप गुरु के बताए हुए रास्ते पे तब चल सकते हैं जब आपको गुरु के ऊपर सच्ची निष्ठा, श्रद्धा और गुरु के प्रति अगर आप में समर्पण भाव है, तभी आप साधना सिद्धि में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। और <clears throat> ऐसे लोग मतलब जो साधक नहीं बनना चाहते, ठीक है, लेकिन उन्हें दीक्षा लेनी है। दीक्षा दो तरह की होती है, एक तंत्र दीक्षा, एक नाम दीक्षा। नाम दीक्षा मतलब उसमें क्या होता है, आप गुरु की साधारण दीक्षा लेते हैं, मतलब आपको तंत्र विद्या वगैरह नहीं सीखना है, लेकिन गुरु बनाना है। क्योंकि गुरु बनाने की परंपरा बहुत पुरातन काल से चलते आ रही है, युगों युगों से ये प्रथा चल रही है। क्योंकि जिस परिवार में गुरु नहीं होता है, मतलब जिस परिवार ने कभी गुरु नहीं बनाया, जिनका कोई गुरु नहीं है, उस परिवार के सदस्यों को मोक्ष की प्राप्ति नहीं मिलती है। ये याद रखिए, आपको अगर मोक्ष की प्राप्ति चाहिए आगे चल के, तो आपके घर में, आपके कुल में एक गुरु का गुरु दीक्षा होना अति आवश्यक होता है। क्योंकि जब कर्मों का हिसाब लिखा जाता है तब ये भी देखा जाता है कि आपके गुरु कौन है, पूछा जाता है। वहाँ आपको बताना होता है कि हमारे फलाने फलाने गुरु हैं। जैसे आप स्कूल में एडमिशन करने जाते हैं तो वहाँ पूछा जाता है आपके माता पिता का नाम क्या है, आपको बताना होता है ना माता पिता का नाम। ठीक उसी तरह जैसे कोई भी आप फॉर्म भरते हो उसमें माता पिता के बारे में उल्लेख होता है, वो आपको भरना होता है। <clears throat> तो उस समय जब आपको स्वर्ग द्वार के अंदर जब आपको रास्ता मिल रहा होगा, देखिए दो चीज़ें होती है, कुछ लोग कैलाशवासी बनते हैं, कुछ लोग स्वर्गवासी बनते हैं। कैलाशवासी कौन बनते हैं? जो भगवान शिव को पूजते हैं, भगवान शिव की आराधना करते हैं, भगवान शिव को पूजते हैं, और जो भगवान शिव के मार्ग पे चलते हैं वो लोग कैलाशवासी बनते हैं। और जो लोग भगवान विष्णु को मानते हैं, भगवान विष्णु को पूजते हैं, वो लोग स्वर्गवासी बनते हैं। चाहे आप कोई भी वासी बनो, मृत्यु के बाद चाहे आप कैलाशवासी बनो, चाहे आप स्वर्गवासी बनो, लेकिन हर दौर पे आपको अपने गुरु का नाम बताना होता है। अगर आप तब अपने गुरु का नाम नहीं बता सकते, अगर आप गुरु से दीक्षित नहीं है, तो आपको उस द्वार के अंदर एंट्री नहीं मिलेगी। आपके अच्छे कर्म होने के बावजूद, आपके पुण्य कर्म होने के बावजूद आपको नर्क द्वार में ढकेल दिया जाता है। मतलब वहाँ आपका सिलेक्शन नहीं होता है, रिजेक्ट कर दिया जाता है, नहीं आपको एंट्री नहीं मिलेगी, जाओ, आपने गुरु नहीं बनाया, आपके वो कर्म नहीं है, आपको जाओ। क्यों? एक बात सोचिए, रामायण आपने देखा, भागवत देखिए, ये सब में क्या है? भगवान ने संदेश दिया है। भगवान ने खुद के ऊपर सारी घटनाओं को घटित करके मनुष्य को संदेश दिया है कि आपको ऐसे ऐसे चलना है, मैं तो भगवान हूँ, फिर भी मैंने जब मनुष्य रूप धारण किया तो वो सारे नियम मेरे ऊपर भी लागू होते हैं, ये भगवान ने बताया है और इसे मनुष्य ने समझना चाहिए। जैसे भगवान श्री राम, वो तो साक्षात भगवान थे, सिर्फ मनुष्य रूप उन्होंने धारण किया था, मनुष्य योनि में उन्होंने जन्म लिया। क्यों लिया? ताकि मनुष्य को एक राह दिखा सके। भगवान श्री राम भगवान होने के बावजूद उन्होंने अपना गुरु बनाया, गुरु से विद्या हासिल की। क्यों की? क्योंकि बताना चाहते हैं कि हम भगवान हैं, फिर भी जब हम मनुष्य रूप धारण करते हैं तो हमें गुरु की आवश्यकता पड़ती है। भगवान श्री कृष्ण देखिए, वो भी मनुष्य रूप धारण करके आए, मनुष्य शरीर धारण किया, लेकिन उन्होंने भी गुरु बनाया। तो इसीलिए गुरु जो शब्द है या गुरु की जो छत्र छाया है वो मनुष्य को बड़े से बड़े मुसीबत से बाहर निकाल देती है। अगर आप में सच में श्रद्धा है, गुरु के प्रति समर्पण भाव है, निष्ठा है, तो गुरु के ऊपर कैसी भी परिस्थिति हो, कितनी भी कठिन परिस्थिति हो, गुरु के ऊपर विश्वास रखना चाहिए, श्रद्धा रखनी चाहिए, उनके प्रति समर्पण भाव होनी चाहिए। गुरु का स्थान सबसे ऊंचा है। याद रखिए, अगर अगर भगवान नाराज हो जाए तो गुरु आपके लिए भगवान से लड़ सकता है और आपके पास भगवान को आपके पास मना कर ला सकता है, आपको भी नहीं जाना पड़ेगा भगवान के पास। लेकिन गुरु नाराज हो गया आपसे तो भगवान भी आपको बचा नहीं सकते। आपकी नैया डूबना है मतलब डूबना है। याद रखिए, एक तो गुरु मत बनाओ, याद रखिए गुरु मत बनाओ, और गुरु बनाओ तो मरते दम तक उसी गुरु के छत्र छाया में रहो। ये होता है।
तो जो साधारण लोग हैं, ऐसे हमारे दर्शक हो गए जो साधारण हैं, लेकिन उन्हें आगे मोक्ष प्राप्ति और उनके कुल में याद रखिए, जब जब घर में कोई भी शुभ कार्य होता है तब गुरु का वर्णन होता है, गुरु के नाम की आहुति गिरती है, गुरु के नाम का मंत्र उच्चारण होना चाहिए, उसके बगैर आपके हर पूजा पाठ यज्ञ सब अधूरे हैं। हर शुभ कर्म, हर पूजा का फल निष्फल होगा अगर आपके घर में गुरु नहीं है। ये याद रखिए, ये बात कोई नहीं बताता, मैं आपको डीप नॉलेज बताता हूँ, समझा कर बताता हूँ। <clears throat> कोई मान लीजिए आपने किसी यानी मान लीजिए नौ ग्रह के शांति के लिए आपने पूजा पाठ की, घर पे कोई यज्ञ रखा, लेकिन उसमें आप किसी गुरु से दीक्षित ही नहीं है, आपके गुरु के नाम की आहुति डालोगे किसके नाम से, वो बेकार जाएगी, मतलब आपका वो यज्ञ निष्फल हो गया। आप कोई साधना करने जा रहे हैं, उस साधना में जैसे सर्वप्रथम जो है गणेश जी का नाम उच्चारण होना चाहिए, उनके मंत्रों का उच्चारण होना चाहिए, उनका ध्यान होना चाहिए, उनकी स्तुति होनी चाहिए। उसी तरह गुरु का ध्यान होना चाहिए, गुरु मंत्र का जाप होना चाहिए, गुरु की स्तुति होनी चाहिए, गुरु के चरणों को प्रणाम करके साधना को शुरुआत की जाती है। पर आपके गुरु ही नहीं है तो हो गया, जहाँ पे गुरु का पार्ट शुरू होता है वहीं से आपका साधना समाप्त हो जाती है, क्योंकि आगे गुरु है नहीं, गुरु का स्मरण है ही नहीं, उसके आगे आप जो भी क्रिया करोगे वहाँ से निष्फल होते चली जाती, मतलब सफलता नहीं मिलेगी, ना साधना में सफलता मिलेगी, ना किसी बात में सफलता मिलेगी, ना पूजा पाठ का फल आपको मिलेगा। बहुत सारे लोग बोलते हैं हम भगवान के सामने हाथ पैर जोड़ते हैं पर हमें कोई सफलता नहीं मिलती, हम जो भगवान से मांगते हैं उसका उल्टा होता है, या भगवान से हम जो मांगते हैं वो हमें कभी मिला नहीं या नहीं मिल रहा। तो ये क्यों हो रहा है? क्योंकि आपने कभी गुरु नहीं बनाया। याद रखिए, हर कुल में गुरु होता है। देखिए, जितने भी राजा महाराजा होते थे, हर राजा महाराजा के घर में गुरु होता था। क्यों होता था ये आप समझिए। गुरु परंपरा बहुत पुरानी और इसका बहुत बड़ा महत्व है। और याद रखिए, गुरु का सम्मान पूरे तरीके से होना चाहिए। अपना सर कट जाए लेकिन गुरु आज्ञा का पा, पालन होना चाहिए, गुरु आज्ञा की अवहेलना नहीं होनी चाहिए। याद रखिए, दिवाली दशहरा वही दिन होता है जिस दिन गुरु आपके घर पे होते हैं, वही आपके लिए दिवाली है और वही आपके लिए दशहरा, याद रख। तो जो लोग भी आना चाहते हैं वो लोग आ सकते हैं, साधारण गुरु दीक्षा ले सकते हैं। साधारण गुरु दीक्षा का इक्कीस सौ रुपये चार्ज रखा हुआ है और तांत्रिक दीक्षा का इक्यावन सौ रुपये राशि रखी हुई है। ये इसलिए लिया जा रहा है क्योंकि आपके गले में सिद्ध माला डाली जाएंगी और कुछ सामग्री दी जाएंगी, उसके लिए आपसे ये शुल्क लिया जा रहा है। गुरु दीक्षा निःशुल्क है। याद रखें, जब भी आप गुरु दीक्षा के लिए आते हैं, गुरु दीक्षा लेते हैं, गुरु दीक्षा जब गुरु गुरु दीक्षा देते हैं उसके बाद आपका कर्तव्य होता है कि आप गुरु को कुछ दो।
केवल पैसे से हर चीज़ नहीं होती है, आप कुछ चीज़ दे सकते हैं गुरु को, अपने तरफ से समर्पित कर सकते हैं। इसलिए कुछ चीज़ भी समर्पित करें, अपने साथ लाए और गुरु को दान स्वरूप दिया करें। और याद रखिए, जो साधारण गुरु दीक्षा है वो लोग ले सकते हैं, उनको केवल एक मंत्र दिया जाएगा, गुरु मंत्र। वो गुरु मंत्र का जाप करेंगे, जिससे कभी भी घर में कोई भी पूजा पाठ यज्ञ हो या कोई भी शुभ कार्य कर रहे हो तो कोई भी यज्ञ अनुष्ठान करते हो, उस समय अपने गुरु के नाम का ध्यान करना, स्मरण करना और गुरु बीज मंत्र का जाप करके बाकी की फिर प्रोसीजर क्रियाएं करोगे तो सफल रहोगे आप और पूरा फल आपको मिलेगा। बिना गुरु के आपके अच्छे कर्म होने के बाद भी आपको स्वर्ग में या कैलाश में शरण नहीं मिलेगी, आपको वहाँ से रिजेक्ट कर दिया जाता है। ये बात कोई डीपली नहीं समझाता है। और एक बात याद रखिए, मैं हमेशा बोलता हूँ, ये मत समझिए कि गुरु के पास अगर आप आ गए या गुरु के बहुत नज़दीक आप पहुँच गए तो घमंड मत करो। आपको ये लगता होगा, बहुत सारे लोग जो गुरु के क्लोज हो जाते हैं उनको लगता है अरे गुरु जी तो हमारे बहुत पास है, लेकिन आप गलत सोचते हो। जब तक आप गुरु से दूर हो तब तक आप ठीक हो, लेकिन जैसे आप गुरु के पास आ जाते हो, क्लोज आ जाते हो या गुरु आपके पास आ जाता है, उस समय आपकी अवस्था ठीक उसी तरह होती है जैसे एक कसौटी का पत्थर है और उसके ऊपर सोना रखा हुआ है। गुरु उस सोने को कभी भी घस के चेक कर सकता है कि ये असली सोना है या पीतल है, बस वही अवस्था होती है। तो जब गुरु आपके जीवन में आता है, आपके पास आ जाता है, आपके घर आ जाता है या आप गुरु के पास चले जाते हो, तब आपके कर्मों का सारा हिसाब लेना गुरु चालू कर देता है, आपकी परीक्षा लेना चालू कर देता है। और उस परीक्षा में अगर आप यानी खरे नहीं उतरते हैं तो आप गुरु से दूर हो सकते हैं। इसलिए गुरु के पास रहने के बाद पात्र बनना है। मैं कुछ नहीं हूँ, मैं को निकाल दो। जब तक आपने मैं को नहीं निकाला तब तक आप गुरु के शरण में होके भी गुरु को नहीं पा सकते। मैं अहंकार है। गुरु के पास जाओ तो शून्य बन जाओ, पात्र बन जाओ। प्रसाद ऐसे दो हाथ फैला के भीख की तरह लिया जाता है क्योंकि वो प्रसाद है। तो ठीक उसी तरह गुरु के सामने दो हाथ जोड़े भीख की तरह समर्पण भाव में रहो, घुटने जोड़ के कोई दो हाथ फैला कर कुछ मांग रहे हो, उस तरह से अगर आप रहोगे तो ही आपको गुरु की कृपा मिलेगी। मैं जब तक है, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैंने गुरु जी के लिए ऐसा किया, ये मैं है, ये अहंकार है। ये मैं आपके किए हुए सारे कार्यों को निष्फल कर देता है, इस सारे कर्मों को निष्फल कर देता है। इसलिए मैं, मैं कार जो है इसे निकाल के फेंके जीवन से, क्योंकि जब तक मैं है तब तक आप एक सफल साधक नहीं बन सकते। कोई सिद्धि आपको हासिल नहीं हो सकती जब तक मैं आपके जीवन में है। तो याद रखिए आप लोग, इस बारे में मैं एक और वीडियो बनाऊंगा कल और डीपली आपको समझाऊंगा। तो याद रखिए 12 जुलाई को आपको ओडिशा दरबार में पहुंचना है गुरु दीक्षा के लिए।
तेरह जुलाई को सुबह जो है गुरु पूर्णिमा का कार्यक्रम होगा, उसमें सभी को गुरु दीक्षा दी जाएंगी, आशीर्वाद मिलेगा मेरा आपको सबको। तो एक दिन पहले पहुंचोगे, क्योंकि अगर तेरह को पहुंचोगे तो आपको गुरु दीक्षा का कार्यक्रम मिलेगा या नहीं मिलेगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि दूसरे दिन सुबह जो है गुरु पूर्णिमा का जो कार्यक्रम है नौ बजे से स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए आप लोग बारह तारीख को पहुँचे, रुकने की व्यवस्था है दरबार में। और याद रखिए घर के सभी सदस्य आए और गुरु दीक्षा ले। साधारण गुरु दीक्षा आप ले सकते हैं, आ, मतलब इक्कीस सौ रुपये चार्ज लगेगा। अगर मान लीजिए एक घर में पांच लोग हैं तो गुरु दीक्षा कैसे लेंगे? अगर एक घर में पांच लोग हैं और साधारण गुरु दीक्षा लेना चाहते हैं तो आपको इक्कीस सौ रुपये जो फीस है वो तो भरनी पड़ेगी, लेकिन उसके बाद में आपको सिर्फ हज़ार रुपये, जैसे मान लीजिए दो लोगों को, एक घर के दो लोगों को दीक्षा लेनी है, जैसे पति पत्नी है और दोनों को दीक्षा लेनी है, तो आपको इक्कीस सौ, इक्कीस सौ, बयालीस सौ रुपये नहीं देना होगा, आपको देना होगा इक्कीस सौ रुपये और हज़ार रुपये एक्स्ट्रा, यानी इकतीस सौ रुपये में दो लोगों की दीक्षा होगी। अगर मान लीजिए तीन लोग हैं तो आपकी दीक्षा कितने में होगी? इकतालीस सौ रुपये में तीनों की दीक्षा होगी। लेकिन प्रथम अगर जो है वो इक्कीस सौ होगा, उसके बाद हज़ार हज़ार रुपये से बढ़ेगा। समझ गए आप लोग? इस तरह से होगा। और आप लोग आइए, गुरु दीक्षा दी जाएगी। और जितने हमारे साधक हैं, आज तक जितने भी साधकों ने गुरु दीक्षा ली है, जितने भी, उन सभी को गुरु पूर्णिमा के कार्यक्रम में शामिल होना है। याद रखिए, आप लोग एक बार गुरु दीक्षा ले लिए, इसका मतलब ये नहीं कि आप गुरु पूर्णिमा के कार्यक्रम में नहीं आएंगे। आपको हर गुरु पूर्णिमा के कार्यक्रम में उपस्थित रहना है जो दीक्षित साधक है, चाहे जिन्होंने भोपाल के कार्यक्रम में गुरु दीक्षा ली हो, चाहे औरंगाबाद के ली हो, चाहे कुल्लू मनाली के कार्यक्रम में ली हो, चाहे उड़ीसा के दरबार में ली हो, आपने कहीं पे भी गुरु दीक्षा ली हो, लेकिन याद रखिए एक साधक का कर्म क्या होता है, कर्तव्य क्या होता है, वो बता रहा हूँ। एक शिष्य का क्या कर्म होता है वो मैं बता रहा हूँ। जिस गुरु से आपने दीक्षा ले ली, उनके हर सुख और हर दुख में बिना बोले आपको पहुंचना होता है। हर गुरु पूर्णिमा के दिन बिना चुके गुरु का आशीर्वाद लेने पहुंचना होता है। याद रखिए, एक साधक के लिए, एक शिष्य के लिए सारे त्यौहार गुरु पूर्णिमा होता है। सबसे बड़ा त्यौहार उसके लिए गुरु पूर्णिमा होता है, चाहे दिवाली हो, चाहे दशहरा हो, चाहे कुछ, ये सब छोटे हैं। सबसे बड़ा त्यौहार गुरु पूर्णिमा होता है एक शिष्य के लिए, एक साधक के लिए। जैसे आपको समय समय पर भूख लगती है, आप भोजन ग्रहण करते हो क्योंकि शरीर की ज़रूरत है, वैसे ही आपकी आध्यात्मिक जीवन की जो नींव होती है वो गुरु होते आपके जीवन का, आध्यात्मिक जीवन का आधार स्तंभ जो है वो आपके गुरु होते हैं। और समय समय पर गुरु का आशीर्वाद लेना अति आवश्यक हो जाता है, क्योंकि गुरु का एक शब्द आशीर्वाद या गुरु का जो सर के ऊपर जो स्पर्श होता है वो बड़े से बड़े खतरों को टाल देता है। वो बोलते हैं ना, मेरे सर पे मेरे गुरु का आशीर्वाद है। अगर ये शब्द अगर आपके जीवन में खरा उतरता है, सही में आप गुरु के पास पहुंचते हो, केवल आशीर्वाद भी लेने अगर आप पहुंचते हो ना, तो आपका जीवन में आने वाली ना जाने कितनी बड़ी बड़ी घटनाएं अपने आप ही टल जाती हैं। इसलिए याद रखिए, समय समय पर गुरु का आशीर्वाद लेना अति आवश्यक हो जाता है एक साधक के लिए, एक शिष्य के लिए, क्योंकि गुरु एक छतरी की तरह होता है। मैं हमेशा आपको समझाता हूँ कि आपको जैसे एक छतरी आपको धूप से बचाती है, बरसात से भी बचाती है, ठीक उसी तरह गुरु भी एक छतरी है जो आपके जीवन में आने वाली हर मुसीबतों से आपको बचाता है। गुरु का आशीर्वाद बड़े से बड़े मुसीबतों को ख़त्म कर देता है। गुरु का एक शब्द, तो चिंता मत कर, मैं तेरे पीछे खड़ा हूँ, बड़े से बड़े मुसीबतों से लड़ने की ताकत देता है आपको। जय माँ मातंगी।